नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। आपके लिए यहाँ पर gk, general knowledge, general awareness और साइंस के क्वेश्चन लेकर आए हैं। ये क्वेश्चन आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसमें आपको आएंगे, चाहे आप स्टेट लेवल के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, स्टेट लेवल में आप किसी भी राज्य के हो, आप कोई सा भी एग्जाम दे रहे हो, चाहे एमपी के हो, पटवारी चल रहा है, यूपी में बहुत सारे एग्जाम चल रहे हैं, बिहार में भी मद्य निषेध और फायरमैन, बहुत सारे एग्जाम, महाराष्ट्र, हरियाणा, पश्चिम बंगाल, कहीं के भी हो आप, राजस्थान, आपको ये क्वेश्चन मिल सकते हैं आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। ऐसा कोई एग्जाम नहीं जहां gk नहीं आता है। तो आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसमें ये क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे। ध्यान से पढ़ना अच्छे से, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। करते हैं वीडियो को बिना देखे स्टार्ट। सुपर फास्ट इस वीडियो हमारे चैनल पर वीडियो आता है आपके लिए। पहला क्वेश्चन, पेनिसिलिन की खोज किसने की? तो पेनिसिलिन की खोज करता है Alexander Fleming. Option number A यहां पर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग राइट आंसर है। फ्यूज का तार किसका बना होता है? तो आपका जो फ्यूज का तार होता है यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा आपका टिन एवं शीशे का बना होता है फ्यूज का तार। Option number B right answer हो जाएगा। राष्ट्रीय वानस्पतिक उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो राष्ट्रीय वानस्पतिक उद्यान जो स्थित है, यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं वानस्पतिक उद्यान, ये आपका लखनऊ में स्थित है। Option number B Lucknow right answer है प्रश्न के लिए। इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो इंसुलिन की खोज करता है आपके यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा Banting. Option number B Banting insulin की खोज करता है। भारत का सबसे बड़ा खेल सम्मान कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा खेल सम्मान है आपका राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, और इसका नाम चेंज हुआ है। आप में से किस किस को पता है कमेंट करके बताओ, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम चेंज करके क्या रखा गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, म्यांमार की मुद्रा क्या है? तो म्यांमार हमारा पड़ोसी देश है और इसकी मुद्रा है आपकी क्यात। ऑप्शन नंबर ए क्यात जो है ये म्यांमार की मुद्रा है। आप में से किस किस को म्यांमार की राजधानी पता है? हमारा पड़ोसी देश म्यांमार, इसकी राजधानी किस किस को पता है? जरा कमेंट करके बताओ, देखते हैं आप में से कौन कौन को याद है म्यांमार की राजधानी। रक्त का वर्गीकरण किसने किया था? तो रक्त जो है इसका वर्गीकरण कार्ल लैंडस्टीनर ने किया है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी कार्ल लैंडस्टीनर प्रश्न के लिए रक्त के वर्गीकरण के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, रंगास्वामी कप का संबंध किस खेल से है? तो रंगास्वामी कप जो है ये संबंधित है आपका ऑप्शन नंबर ए हॉकी से, हॉकी से संबंधित है रंगास्वामी कप का। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि लिपुलेख दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो लिपुलेख दर्रा जो है ये पड़ता है आपका, राइट आंसर हो जाएगा उत्तराखंड राज्य में। ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड राज्य में लिपुलेख दर्रा पड़ता है। हैजा के टीके की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो जो हैजा का टीका है इसकी खोज की गई थी आपकी रॉबर्ट कोच के द्वारा। यहां पर option number C Robert Koch हैजा के टीके के लिए राइट आंसर है।
विंबलडन ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो आपका जो विंबलडन ट्रॉफी है इसका संबंध है आपका लॉन टेनिस से। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए, लॉन टेनिस से इसका संबंध है विंबलडन ट्रॉफी का। ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा इनमें से कौन सी थी? तो ऋग्वैदिक काल के आर्यों की भाषा संस्कृत, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी, संस्कृत प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, खिरगीज प्रजाति के घर को किस नाम से जाना जाता है? तो खिरगीज प्रजाति के जो घर हैं होते हैं इसको कहा जाता है, राइट आंसर हो जाएगा yurt. Option number A yurt प्रश्न के लिए खिरगीज प्रजाति के घरों के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राधा राधा मोहन कप का संबंध किस खेल से है? तो राधा मोहन कप जो है आपका, इसका जो संबंध है ये आपका पोलो से है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी पोलो राइट आंसर हो जाएगा राधा मोहन कप के लिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि महात्मा गांधी जी किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे? तो महात्मा गांधी जी सन था 1924 और सम्मेलन था आपका बेलगाम सम्मेलन। बेलगाम सम्मेलन 1924 की बात है, राइट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी जी अध्यक्ष चुने गए थे। एक राष्ट्र एक नेता का नारा किसके द्वारा दिया गया था? तो एक राष्ट्र एक नेता ये जो नारा दिया गया था हिटलर ने ये नारा दिया था। ऑप्शन नंबर डी हिटलर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। शिव कुमार शर्मा का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो शिव कुमार शर्मा जी ये संतूर वादन से संबंधित हैं। ऑप्शन नंबर ए संतूर वादन से शिव कुमार शर्मा जी का संबंध है। सिद्धार्थ किस महान व्यक्ति के बचपन का नाम है? तो सिद्धार्थ नाम जो था राइट आंसर हो जाएगा ये गौतम बुद्ध जी के बचपन का नाम था, ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों क्वेश्चन आप देख रहे होंगे कितने शानदार क्वेश्चन है। हमने आपके जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, gk आपके हर एग्जाम में आता है और उसके लिए हमने आपके लिए दस हज़ार gk क्वेश्चन की pdf तैयार कर ली है। आपको हम अभी पचास या सौ क्वेश्चन करा करा रहे हैं, ऐसे दस हज़ार क्वेश्चन तैयार कर लिए हैं हमने। और ये क्वेश्चन आप सभी को मिलेंगे व्हाट्सएप पर, pdf मिल जाएगी व्हाट्सएप पर। आप सभी व्हाट्सएप चलाते हो ना, दस हज़ार क्वेश्चन की pdf उस पर मिल जाएगी। और ये pdf तीन सौ रुपये की है, लेकिन अभी सिर्फ निन्यानवे रुपये में सभी स्टूडेंट को दी जा रही है। आपका एग्जाम चल रहा है, आप सोचिए दस हज़ार क्वेश्चन यदि gk कर लिए तो आपकी gk इतनी स्ट्रांग हो जाएगी कि कोई नंबर नहीं काट पाएगा। सरकारी जॉब चाहते हो तो ये दस हज़ार क्वेश्चन रट लेना अच्छे से। नाइन्टी नाइन निन्यानवे रुपये में ये pdf है। फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से पेमेंट कर सकते हो। हाँ, आजकल हर कोई चलाता है फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम, उससे आप पेमेंट कर सकते हो नीचे दिए गए नंबर पर, और व्हाट्सएप पर आपको pdf भेज दी जाएगी। नीचे दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सएप पर बात कर लो, संपर्क कर लो। जरूर दस हज़ार क्वेश्चन रट लेना, आपके एग्जाम में बहुत ही सहायता प्रदान करेंगे आपको। तो अगला क्वेश्चन देखिए, संथाल विद्रोह के प्रमुख नेता कौन थे? तो जो संथाल विद्रोह हुआ था उसके प्रमुख नेता थे आपके सिंधु एवं Kanhu. Option number A Sindhu Kanhu right answer हो जाएगा। पंडित हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो पंडित हरिप्रसाद चौरसिया जी जो हैं, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ये आपके संबंधित हैं ऑप्शन नंबर सी बांसुरी वादक हैं ये। ऑप्शन नंबर सी बांसुरी से संबंधित हैं, option number C right answer है। शेयर बाजार का नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? तो शेयर बाजार जो भारतीय शेयर बाजार है उसका नियंत्रण सेबी के द्वारा किया जाता है, Security and Exchange Board of India. Option number B SEBI यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। हल चलाने के, के निशान हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल से प्राप्त हुए हैं? तो हल चलाने के निशान ये कालीबंगा से प्राप्त हुए हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर डी कालीबंगा राइट आंसर है प्रश्न के लिए। बीमा क्षेत्र का विनियमन कौन करता है? तो बीमा क्षेत्र इस ये संबंधित है, इसका विनियमन करता है I R D A. Option number A I R D A प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया आपसे कि पंचायत और नगर पालिका का चुनाव कौन करवाता है? तो पंचायत और नगर पालिका ये जो चुनाव आते हैं ये राज्य चुनाव आयोग के अंतर्गत अंडर में आते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राज्य चुनाव आयोग राइट आंसर है। भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो भारत सरकार का सबसे पहला विधि अधिकारी महान्यायवादी होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी महान्यायवादी राइट आंसर हो जाएगा, विधि अधिकारी होता है। गॉड इज ग्रेटेस्ट किस देश का राष्ट्रीय गान है? तो गॉड इज ग्रेटेस्ट ये जो राष्ट्रीय गान है इसका आंसर आप कमेंट करके बताओ, देखते हैं आपने किसको बताया। गोवा राज्य का निर्माण किस संविधान संशोधन के द्वारा हुआ था? तो गोवा राज्य का निर्माण हुआ था छप्पनवें संविधान संशोधन के द्वारा। ऑप्शन नंबर यहां पर भी छप्पनवां संविधान संशोधन राइट आंसर है प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, जायकवाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो जायकवाड़ी परियोजना जो है ये आपकी पड़ती है गोदावरी नदी पर। ऑप्शन नंबर सी गोदावरी नदी पर स्थित है जायकवाड़ी परियोजना। शरीर में हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य क्या होता है? तो शरीर के अंदर हीमोग्लोबिन का जो मुख्य कार्य होता है ये होता है ऑक्सीजन का परिवहन। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। ऑक्सीजन का परिवहन प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा, हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य ये होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है जहांगीर महल किस किले में स्थित है? तो जो जहांगीर महल है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ये आगरा के किले में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए आगरा के किले में स्थित है जहांगीर महल। पृथ्वी पर कुल जल का कितना प्रतिशत मीठा जल है? तो पृथ्वी पर जो जल पाया जाता है उसका सिर्फ 2.5% ही मीठा जल है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी 2.5% जल ही मीठा जल है पृथ्वी पर जो कुल जल पाया जाता है।
पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना किसने की थी? तो पुष्टि मार्ग के दर्शन की जो स्थापना हुई थी ये वल्लभाचार्य जी के द्वारा हुई थी। तो option number D Vallabhacharya ji right answer है। ब्लैक होल सिद्धांत की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो आपका जो ब्लैक होल सिद्धांत है इसकी <clears throat> इसकी खोज की गई थी एस चंद्रशेखर जी द्वारा। Option number C S Chandrasekhar ji right answer है। भारत का समुद्री मार्ग किसने खोज निकाला था? तो भारत का समुद्री मार्ग जो खोजा गया था इसका श्रेय जाता है आपका पुर्तगाली वास्को डी गामा को। ऑप्शन नंबर पुर्तगालियों को राइट आंसर है। सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल को किस अधिनियम द्वारा लागू किया गया था? तो सांप्रदायिक निर्वाचन जो मंडल था 1909 अधिनियम के द्वारा इसको लागू किया गया था। Option number A. Abhinav Bharat का आयोजन किसने किया था? तो अभिनव भारत जो है इसका आयोजन वीर सावरकर जी के द्वारा किया गया था। Option number C Veer Savarkar ji right answer है। सोमपेंस कहाँ के निवासी हैं? तो जो सोमपेंस हैं ये आपके निकोबार द्वीप के निवासी हैं। ऑप्शन नंबर ए निकोबार द्वीप राइट आंसर है। श्रीनगर किस नदी के किनारे स्थित है? तो श्रीनगर आपका ये पड़ता है झेलम नदी के किनारे। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी झेलम नदी श्रीनगर के लिए राइट आंसर हो जाएगा। एस्टिग्मो एस्टिग्मेटिज्म किस अंग की बीमारी है? तो एस्टिग्मेटिज्म जो है ये आंख से संबंधित बीमारी है। ऑप्शन नंबर बी आंख से संबंधित बीमारी है एस्टिग्मेटिज्म। अगला क्वेश्चन देखिए, पोस्ट ऑफिस के लेखक कौन है? तो जो पोस्ट ऑफिस लिखा है इसके लेखक है Rabindranath Tagore ji. Option number C Rabindranath Tagore ji right answer है। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका जो विश्व स्वास्थ्य दिवस है ये सात अप्रैल को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए सात अप्रैल राइट आंसर है। सीसा संचायक बैटरी में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो सीसा संचायक जो बैटरी है इसमें आपका सल्फ्यूरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक एसिड का प्रयोग होता है। ऑप्शन नंबर बी सल्फ्यूरिक अम्ल या सल्फ्यूरिक एसिड राइट आंसर है। पंचायती राज के त्रिस्तरीय समिति का गठन किस समिति द्वारा किया गया था? तो पंचायती राज की जो त्रिस्तरीय समिति बनी थी इसका गठन बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा किया गया था। Option number C Balwant Rai Mehta समिति राइट आंसर है। एक वह एकमात्र कौन सा राज्य है जहां पाइराइट उत्पन्न किया जाता है? तो वह एकमात्र राज्य जहां पर पाइराइट उत्पन्न किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए बिहार यहां पर राइट आंसर है। हूणों ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? तो हूणों के द्वारा जो आक्रमण किया गया था यह किया गया था स्कंदगुप्त के शासन के द्वारा। स्कंदगुप्त के जब शासन चल रहा था तब हूणों ने भारत पर आक्रमण किया था। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन है? तो राष्ट्रकूट वंश का जो संस्थापक है यहां पर राइट आंसर हो जाएगा तो दंती दुर्ग ऑप्शन नंबर बी, इनको दंती वर्मन प्रथम भी कहा जाता है। दंती दुर्ग को दंती वर्मन प्रथम आए या दंती दुर्ग आए, राइट आंसर हो जाएगा दोनों ही। मनुष्य के शरीर की सभी उपापचयी क्रियाओं को कौन नियंत्रित करता है? तो मनुष्य के शरीर की सभी उपापचयी क्रियाएं थायरोक्सिन ग्रंथि इसको नियंत्रित करती है। ऑप्शन नंबर सी थायरोक्सिन ग्रंथि राइट आंसर है। कुकुट आहार में किस विटामिन की अधिकता रहती है? तो कुकुट आहार में विटामिन ए और विटामिन के की अधिकता रहती है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। भारत में पहला मकबरा स्थापित करने का श्रेय किसको जाता है? तो भारत में सबसे पहला जो मकबरा है इसको स्थापित करने का श्रेय जाता है आपका इल्तुतमिश को। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इल्तुतमिश प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अपने को द्वितीय सिकंदर कौन कहता था? तो अपने आप को द्वितीय सिकंदर अलाउद्दीन खिलजी कहता था। Option number B Alauddin Khilji right answer है। तुगलकाबाद को किसने स्थापित किया था? तो जो तुगलकाबाद है इसको जो स्थापित किया था वो थे आपके गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा तुगलकाबाद का स्थापना की गई थी। Option number D Ghiyasuddin Tughlaq right answer है। निकोलो कॉन्टी नामक यात्री किसके शासनकाल में आया था? तो निकोलो कॉन्टी नामक जो यात्री था ये आपका देवराय प्रथम के शासनकाल में आया था। ऑप्शन नंबर यहां पर अस्सी देवराय प्रथम राइट आंसर है। भारत में सबसे पहले बारूद का प्रयोग किसने किया था? तो भारत में सबसे पहले बारूद का प्रयोग बाबर के द्वारा किया गया था। Option number A Babur right answer हो जाएगा। बाबरी मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो बाबरी मस्जिद जो बनवाई थी मीर बाकी ने बाबरी मस्जिद का निर्माण कराया था। ऑप्शन नंबर ए मीर बाकी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। रंगीला बादशाह किसे कहा जाता था? तो रंगीला बादशाह कहा जाता था आपका मोहम्मद शाह को। Option number D Mohammad Shah right answer है। मुगल वंश का वह शासक जिसका राज्याभिषेक दो बार हुआ था कौन था? तो मुगल वंश का वह शासक औरंगजेब था। औरंगजेब का दो बार राज्याभिषेक हुआ था। Option number C Aurangzeb right answer है। मयूर सिंहासन पर बैठने वाला आखिरी अंतिम मुगल शासक कौन था? तो मयूर सिंहासन पर बैठने वाला आखिरी मुगल शासक था आपका Mohammad Shah. Option number D, इसको मोहम्मद शाह रंगीला भी कहते थे, Mohammad Shah Rangila. Option number D यहां पर राइट आंसर है। अठारह के विद्रोह के समय मुगल बादशाह कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हुआ था उस समय बहादुर शाह जफर ये मुगल बादशाह था। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। प्रिंस ऑफ वेल्स भारत में पहली बार कब आए थे? तो प्रिंस ऑफ वेल्स ये भारत में सबसे पहली बार आए थे 1921 में। ऑप्शन नंबर यहां पर भी 1921 राइट आंसर है। भारत का आर्थिक इतिहास पुस्तक किसने लिखी है? तो भारत का आर्थिक इतिहास ये जो पुस्तक है इसको आर सी दत्त ने लिखी है। Option number C R C Dutt right answer है। तीन कठिया व्यवस्था का संबंध किस आंदोलन से है? तो तीन कठिया व्यवस्था का संबंध चंपारण आंदोलन से है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी चंपारण आंदोलन राइट आंसर है। इंडियन अनरेस्ट के लेखक कौन है? तो इंडियन अनरेस्ट इसके लेखक हैं आपके Valentine Chirol. Option number D Valentine Chirol right answer है। चौसा का युद्ध किस नदी के किनारे पर हुआ था? तो आपका जो चौसा का युद्ध हुआ था ये कर्मनाशा नदी के किनारे पर हुआ था। ऑप्शन नंबर सी कर्मनाशा नदी राइट आंसर है। समाचार पत्र किस सूची के अंतर्गत आता है? तो समाचार पत्र ये आता है आपका समवर्ती सूची के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर है। विश्व में मक्खन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो विश्व में मक्खन का सबसे बड़ा उत्पादक जो देश है वो है आपका रूस। ऑप्शन नंबर सी रूस राइट आंसर है। हरियाणा में प्रवाहित होने वाली एकमात्र नदी कौन सी है? तो हरियाणा में प्रवाहित होने वाली एकमात्र नदी जो है वो है आपकी घग्गर नदी। ऑप्शन नंबर डी घग्गर नदी राइट आंसर है। त्योहारों का नगर किसे कहा जाता है? तो त्योहारों का नगर कहा जाता है आपका मदुरई को। ऑप्शन नंबर यहां पर डी मदुरई राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। जीवन रक्षक धातु किसे कही जाता है, कहा जाता है? तो जीवन रक्षक धातु जो है ये आपकी है रेडियम। ऑप्शन नंबर बी इसको जीवन रक्षक धातु कहा जाता है। नेशनल पुलिस एकेडमी कहां पर है? तो नेशनल पुलिस एकेडमी ये आपकी हैदराबाद में है। Option number D Hyderabad right answer हो जाएगा। देश में नहरों द्वारा सबसे अधिक सिंचाई किस राज्य में होती है? तो देश के अंदर नहरों के द्वारा सबसे अधिक सिंचाई होती है आपकी उत्तर प्रदेश में। Option number C Uttar Pradesh right answer है। शिमला समझौता कब पर कब हस्ताक्षर हुए थे? तो शिमला समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे 1972 की बात है। ऑप्शन नंबर सी 1972 राइट आंसर है। संसार में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? तो संसार में सबसे ज्यादा बोले जाने वाली भाषा है आपकी, पहले तो चीनी या मैड्रिड थी जिसको मंदारिन भी कहते हैं, लेकिन अब दोबारा इंग्लिश हो गई है। ठीक है, कई बुकों में आपको अभी भी चीनी या मैंड्रिन भाषा मिल जाएगी, लेकिन अब वो गलत है, अंग्रेजी याद रखना ऑप्शन नंबर बी। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस राइट आंसर हो जाएगा ये 10 अक्टूबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। मुगल गार्डन कहां स्थित है? तो मुगल गार्डन आपका पड़ता है राष्ट्रपति भवन में। ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति भवन में पड़ता है मुगल गार्डन। होम्योपैथी की खोज किसने की थी? तो होम्योपैथी के खोज करता थे आपके Hahnemann. Option number B Hahnemann, ये होम्योपैथी के खोज करता थे। रिजर्व बैंक कब से नोट निर्गमन का कार्य कर रहा है? तो रिजर्व बैंक आपका जो है ये 1938 से नोट निर्गमन का कार्य कर रहा है। ऑप्शन नंबर बी 1938 राइट आंसर है।
नोट एवं सिक्के पर कब से अशोक स्तंभ अंकित होने लगा? तो नोट एवं सिक्कों पर जो अशोक स्तंभ है ये सन उन्नीस सौ उनचास से अंकित होने लगा। ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ उनचास राइट आंसर है। रिजर्व बैंक के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो रिजर्व बैंक के सबसे पहले गवर्नर जनरल थे आपके Osborne Smith. Option number B Osborne Smith right answer है। विश्व की अर्थव्यवस्था में भारतीय अर्थव्यवस्था का कौन सा स्थान है? तो विश्व की अर्थव्यवस्था में भारतीय अर्थव्यवस्था तीसरे पायदान पर है। ऑप्शन नंबर सी तीसरा रैंक राइट आंसर है। भारत की राष्ट्रीय आय का सर्वाधिक योगदान, आय में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का होता है? तो भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान होता है तृतीयक क्षेत्र का। ऑप्शन नंबर यहां पर सी तृतीयक क्षेत्र राइट आंसर है। विषुवत रेखीय प्रदेश में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो विषुवत रेखीय प्रदेश में सदाबहार वन पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी सदाबहार वन राइट आंसर है। भारत में दूसरी सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो भारत में दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा बोले जाने वाली भाषा है आपकी बांग्ला भाषा। Option number C Bangla right answer है। लगातार बढ़ती कीमतों की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो लगातार बढ़ती हुई कीमतों की प्रक्रिया को मुद्रास्फीति कहा जाता है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी मुद्रास्फीति राइट आंसर है। विश्व में सबसे पहले परिवार नियोजन अपनाने वाला देश कौन सा था? तो सबसे पहले परिवार नियोजन अपनाने वाला जो देश था वो था आपका Bharat. Option number C Bharat right answer है। आईएसआई की स्थापना जो है आपकी ये कब हुई? तो आईएसआई की जो स्थापना हुई थी ये हुई थी आपकी 17 दिसंबर 1931। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर है। <clears throat> प्रसिद्ध करीबा बांध किस नदी पर स्थित है? तो प्रसिद्ध करीबा जो बांध है ये आपका जाम्बेजी नदी पर स्थित है। ऑप्शन नंबर ए जाम्बेजी नदी राइट आंसर है। भारत में केसर का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो भारत में केसर का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है आपका Jammu Kashmir. Option number A Jammu Kashmir right answer हो जाएगा। जर्मनी और पोलैंड के बीच की सीमा रेखा क्या कहलाती है? तो जर्मनी और पोलैंड के बीच की जो सीमा रेखा है ये आपकी हिंडनबर्ग, हिंडनबर्ग रेखा। ऑप्शन नंबर बी हिंडनबर्ग रेखा राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय फिल्म एवं विकास निगम की स्थापना किस वर्ष हुई? तो भारतीय फिल्म एवं विकास निगम इसकी स्थापना 1980 में हुई है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी 1980 राइट आंसर है। पुरा पाषाण काल की सबसे बड़ी उपलब्धि क्या थी? तो पुरा पाषाण काल की सबसे बड़ी उपलब्धि थी आपका आग का आविष्कार। ऑप्शन नंबर ए आग का आविष्कार राइट आंसर हो जाएगा। वायुमंडल में नाइट्रोजन कितना प्रतिशत है? तो वायुमंडल के अंदर जो नाइट्रोजन है 78% नाइट्रोजन है। ऑप्शन नंबर बी 78% नाइट्रोजन राइट आंसर है। डायनेमो का सिद्धांत किस नियम पर आधारित है? तो डायनेमो का जो सिद्धांत है ये आपका फैराडे के नियम पर आधारित है। ऑप्शन नंबर ए फैराडे का नियम राइट आंसर है। अलीगढ़ आंदोलन की शुरुआत किसने की? तो अलीगढ़ आंदोलन इसकी शुरुआत सैयद अहमद खान के द्वारा की गई। Option number C Syed Ahmad Khan right answer है।
दिलवाड़ा का जैन मंदिर किस शैली का उदाहरण है? तो दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है ये आपका नागर शैली का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर बी नागर शैली राइट आंसर है। किस नवाब ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित कर ली थी? तो मुर्शिदाबाद से मुंगेर राजधानी को मीर कासिम ने स्थानांतरित कर लिया था। Option number B right answer हो जाएगा। दमन और दीव को कौन सी खाड़ी अलग करती है? तो दमन और दीव को खंबात की खाड़ी अलग करती है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी खंबात की खाड़ी राइट आंसर है। भारत में मनी ऑर्डर प्रणाली कब शुरू हुई थी, इसका विकास कब हुआ? तो भारत में मनी ऑर्डर प्रणाली आजादी के बहुत पहले 1880 से स्टार्ट हो गई थी। द वेल्थ ऑफ नेशन की रचना किसने की? तो द वेल्थ ऑफ नेशंस इसकी रचना एडम स्मिथ ने की थी। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा। और आज का आखिरी क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, पृथ्वी की भूपर्पटी पर सर्वाधिक उपलब्ध उपधातु या सेमीकंडक्टर कौन सी है? तो भूपर्पटी पर सर्वाधिक उपलब्ध जो सेमीकंडक्टर है वो है आपका silicon. Option number D silicon प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है, कमेंट करके इसका आंसर बताना है आपको कि वाल्मीकि ने रामायण की रचना किस भाषा में की थी। इस प्रश्न का आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताएंगे कि वाल्मीकि जी ने रामायण की रचना किस भाषा में की थी। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है, ये क्वेश्चन पसंद आए हैं, तो इनमें से कई क्वेश्चन आपको एग्जाम में फंस सकते हैं। ऐसे ही दस हज़ार क्वेश्चन की पीडीएफ तैयार की गई है और निन्यानवे रुपये में आपको दस हज़ार क्वेश्चन पूरे यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेंगे। निन्यानवे रुपये में पीडीएफ मिल जाएगी व्हाट्सएप पर दस हज़ार क्वेश्चन की, और आप पेमेंट फोन पे, गूगल पे, पेटीएम से कर सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर लेना। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। पीडीएफ जरूर ले लेना पढ़ने वाले बच्चे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।